दोस्तों, आप देखिए, ये है रॉयल डिलीशियस का प्लांट, जिसको कि हम दो तीन सालों से बेंड करके प्रॉपर तरीके से वर्टिकल एक्सिस में ट्रेन करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये हम करने में पॉसिबल भी हुए हैं। आप देखिए, आपके सामने ये प्लांट है, कोई आठ नौ साल का ये प्लांट होगा। प्लेन रॉयल लगा है, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी इसमें बनती है सेब की। तो अगर हम आपको टहनी दिखाएँ इसके, आप ये टहनी देखिए, पीछे तक पूरी भर चुकी है और ये भी पीछे तक पूरी भर चुकी है। तो अगर आप इसकी ब्रांचेस देखें तो हमने बेंड की है प्रॉपर तरीके से। अब यहाँ पे देखिए, जितने भी टहने हैं बेंड करने के बाद इसमें जितनी भी पीछे आप ये देखिए पिन्ने, छोटी छोटी पिन्ने सारी हमने छोड़ी है। फ्रूट बड है इसमें, आगे सब में फ्रूट आएगा। और जो ये टहनियाँ हैं ये आप पीछे तक देख पा रहे होंगे, इसमें सब में स्पर फॉर्मेशन हुई है और जो छोटी बारीक पिने हैं सब में। बस इसमें हमें थोड़ी वो समस्या थी पेपरी बाग की, तो हमने बायोमाइसिन वगैरह इसमें किया था। अब बहुत कंट्रोल आ चुका है क्योंकि समर में इसमें बहुत ज़्यादा कटिंग हमने की थी, जो कि हम बोलते हैं एक्सेस अमाउंट में ना करो। आप ने अगर ट्रेन करना है तो समर में बेंड वगैरह करो और विंटर्स में प्रूनिंग पे ज़्यादा फोकस करें। समर प्रूनिंग उतनी ज़्यादा भी नहीं करनी चाहिए प्लांट्स में। तो आप ये देखिए कि जो इसकी कैनोपी है क्या शानदार बनी है। और उसी के साथ ये छोटा सा प्लांट है, इसको भी बेंड करने की कोशिश हमने की थी। जो ये वाली ब्रांच है स्ट्रेट 90 डिग्री पहले ऊपर जा रही थी, ये भी ये भी, तो इसको भी हमने बेंड किया है। तो थोड़ा इसमें कामयाब हुए हैं इस साल हम। इसमें भी जो स्पर फॉर्मेशन वो भी पीछे तक हो चुकी है। इसका लीडर ख़त्म था, इसमें ऊपर से हमने गाला ग्राफ्ट किया है ताकि जो लीडर है वो मजबूती से ग्रो हो जाए। तो फ़िलहाल इस तरह के प्लांट्स है हमारे जो रॉयल डिलीशियस के है। काफ़ी एक प्लांट्स हमने इस तरह से ट्रेन किए हैं। आपको नेक्स्ट वीडियो में हम ज़रूर दिखाएंगे कि किस तरह से हमने ट्रेन किए हैं। हर प्लांट अलग-अलग तरीके से ट्रेन करने की हमने यहाँ पे कोशिश की है अपने ऑर्चर्ड में। आपको नेक्स्ट वीडियोस में दिखाएंगे भी। जो ये वाले कट है, देखिए ये बताना चाहूँगा मैं आगे, जो ये कट हम करते हैं समर्स में, तो ये कट वैसे तो स्टॉप करने के लिए करते हैं, पर फिर भी इसमें यहाँ से बहुत सारे शूट्स निकल जाते हैं। तो अगर हम स्टॉप करेंगे ब्रांच में तो कहीं ना कहीं जो है समस्या वो पेपरी बाग की आ सकती है। तो जो आपकी ये मेन टहनी है इसको आप चलने दीजिए, थोड़ा इसको इसमें डालिए वीक टहने पे, तो इस तरह से रोटेशन में चलते रहना पड़ेगा हमें। बाकी आप देख ही सकते हैं ये रॉयल डिलीशियस प्लांट। तो नेक्स्ट वीडियो में आपको और भी प्लांट दिखाएंगे। धन्यवाद।